HELLO FRIENDS, मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे TTML SHARE के बारे। जी हाँ, इसका पूरा नाम है TATA TELESERVICES MAHARASHTRA LIMITED। मैं थ्री आवर के चार्ट पैटर्न से लेके वीकली के चार्ट पैटर्न तक मैं आपको टारगेट और स्टॉप लॉस बताने जा रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड, यहाँ पे बहुत अच्छा सपोर्ट ले रहा है मार्केट। ये यहाँ से नीचे जाते ही वो उठ जा रहा है, मतलब चौंतीस रुपये से नीचे जाते ही वो ये ऊपर की ओर रिजेक्शन मार रहा है। तो आज मुझे ये बुलिश होता हुआ दिखाई दिया। तो चलिए हम लोग बात करेंगे अभी TTML SHARE के बारे। उससे पहले मैं आपको बता देता देना चाहता हूँ आपको दो बातें। फर्स्ट ये है कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। और सेकंड ये कि अगर आपको chart Reading करने नहीं आता है तो आप लोग फ्री में मेरे साथ जुड़ के chart Reading करना सीख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अब हम लोग काम की बातें करते हैं। थ्री आवर पे, थ्री आवर के चार्ट पैटर्न पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा उनचालीस रुपये पैंसठ पैसा का, थर्टी नाइन रुपये सिक्सटी फाइव पैसा का। ठीक है फ्रेंड्स, इसका जो सेकंड टारगेट होगा वो होगा बयालीस रुपये पचहत्तर पैसे का, बयालीस रुपये पचहत्तर पैसे का, मतलब फोर्टी टू रुपया सेवेंटी फाइव पैसा का। और इसका जो थर्ड टारगेट होगा वो होगा अड़तालीस रुपये पैंसठ पैसे का, अड़तालीस रुपये पैंसठ पैसे का, मतलब फोर्टी एट रुपया सिक्सटी फाइव पैसे का। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करते हैं इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस हो जाएगा छत्तीस रुपये पचासी पैसे का, छत्तीस रुपये पचासी पैसे का, मतलब सिक्सटी फाइव रुपये एटी फाइव पैसा का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस हो जाएगा तैंतीस रुपये पचहत्तर पैसे का, तैंतीस रुपये पचहत्तर पैसे का, मतलब थर्टी थ्री रुपया सेवेंटी फाइव पैसा का। और इसका थर्ड स्टॉप लॉस हो जाएगा तीस रुपया पंचानवे पैसे का, तीस रुपये पंचानवे पैसे का, मतलब थर्टी रुपया नाइन्टी फाइव पैसे का। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम लोग डे कैंडल पे देखेंगे। डे कैंडल चलिए सेट कर लेते हैं। मैंने डे कैंडल का ग्राफ लगा लिया है और ये दो दिन से ऊपर की ओर चलना चाह रहा है और ये चल भी रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं डे कैंडल पे क्या इसका टारगेट निकल के आता है। डे कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा फोर्टी वन रुपया सिक्सटी फाइव पैसा, फोर्टी वन रुपया सिक्सटी फाइव पैसा इसका डे कैंड फोर्टी वन रुपया सिक्सटी पैसा ठीक है फ्रेंड्स, और इसका जो सेकेंड टारगेट होगा वो होगा फिफ्टी रुपया पैंतालीस पैसा, मतलब पचास रुपया पैंतालीस पैसा। ठीक है फ्रेंड्स, और इसका जो थर्ड टारगेट होगा वो होगा सिक्सटी टू रुपये नाइन्टी फाइव पैसा, सिक्सटी टू रुपया नाइन्टी फाइव पैसा मतलब बासठ रुपया पंचानवे पैसा। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करेंगे इसका स्टॉप लॉस की। तो इसका जो फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा वो होगा उनतीस रुपये दस पैसा का, उनतीस रुपये दस पैसा का मतलब ट्वेंटी नाइन रुपया टेन पैसा का। इसका जो सेकेंड स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा बीस रुपये पच्चीस पैसा का, मतलब ट्वेंटी रुपया ट्वेंटी फाइव पैसा का। और इसका जो थर्ड स्टॉप लॉस रहेगा वो होगा दस रुपये चालीस पैसे का, टेन रुपीज़ फोर्टी पैसा। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम लोग चलते हैं वीकली कैंडल पे। तो मैंने वीकली कैंडल का ग्राफ सेट कर लिया है, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आप लोग को फ्रेश दिखाई दे। वीकली कैंडल पे जो इसका फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा फोर्टी नाइन रुपया फाइव पैसा, फोर्टी नाइन रुपया फाइव पैसा इसका फर्स्ट टारगेट हो जाएगा, फोर्टी नाइन रुपया फाइव पैसा। इसका जो सेकंड टारगेट होगा वो होगा सिक्सटी टू रुपया, सिक्सटी टू रुपया नाइन्टी फाइव पैसा, सिक्सटी टू रुपया नाइन्टी फाइव पैसा इसका सेकंड टारगेट होगा। और हम लोग बात करेंगे इसके थर्ड टारगेट की, तो एटी फोर रुपया थर्टी पैसा, एटी फोर रुपया थर्टी पैसा इसका थर्ड टारगेट होगा। अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की, तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस हो जाएगा नाइनटीन रुपया एट्टी पैसा, नाइनटीन रुपया एट्टी पैसा इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा फ्रेंड। और इसका जो सेकेंड स्टॉप लॉस होगा, ट्रिगर यहाँ पे आ नहीं रहा है उन्नीस रुपया अस्सी पैसा पे, तो ठीक है फ्रेंड, तो आप लोग सेट कर लीजिएगा, मैंने बता दिया है। इसका जो सेकंड टारगेट होगा वो होगा बारह रुपये पंचानवे पैसा, मतलब ट्वेल्व रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसा, ट्वेल्व रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसा।
ठीक है फ्रेंड्स, और इसका जो थर्ड स्टॉप लॉस होगा वो होगा दस चालीस का, दस चालीस का। ठीक है फ्रेंड्स, तो आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।